जय हिंद दोस्तों, मैं संदीप आपके अपने चैनल The Education Hub पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, Botany में अब सिर्फ एक या दो, ये ये आज और एक कल, मतलब जो आने वाली वीडियो की सिर्फ दो वीडियो रह गए हैं। इसके बाद आपका Botany समाप्त हो जाएगा, फिर हम लोग जूलॉजी स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो Botany में आज हम लोग जैव विकास के बारे में पढ़ेंगे। जैव विकास मतलब क्या होता है, जो जीवों का विकास है वो किस तरीके से होता है, इसके बारे में हम जानेंगे कि जीवों की जो प्रारंभिक अवस्था है किस तरह से ये विकास होते हैं, लेमार्क ने क्या सिद्धांत दिया, बेंजामिन ने क्या सिद्धांत दिया, जीवों डार्विन ने, ब्रिज ने, डी ब्रिज ने, ये जो वैज्ञानिक है इन्होंने जीवों के विकास के बारे में अलग-अलग चीज़ें बताई हैं। तो जिसमें डी ब्रिज का जो सिद्धांत था वो मतलब सबसे असरदार है, सबसे सही अगर उसको सटीक कहे तो माना जा सकता है। और इससे पहले हम जो जीवों के जो अंग होते हैं उनके बारे में समझते हैं। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं जैव विकास के बारे में। जैव विकास, तो इसमें क्या किसके बारे में जानेंगे, जीवों की प्रारंभिक विकास जो होता है वो किस तरीके से होता है। पहले हम इनके अंगों के बारे में समझते हैं। तो देखिए, अंग जो होते हैं वो तीन प्रकार से होते हैं। एक क्या होता है, समजात अंग, समजात अंग। एक होता है समरूप अंग, और एक होता है आपका अवशेषी अंग, अवशेषी अंग। और आप तीनों के बारे में समझते हैं। देखिए, समझिए, समजात अंग क्या होता है। इसमें जो होता है, इनके अंग क्या होते हैं वो एक समान होते हैं। क्या होते हैं, एक समान होते हैं, लेकिन कार्य क्या करते हैं वो अलग-अलग प्रकार से करते हैं। अंग, अंग की संरचना कैसी होगी, एक समान होगी, अंग एक समान होंगे, लेकिन कार्य कैसे करेंगे, भिन्न-भिन्न प्रकार से। जैसे कि <clears throat> जैसे मानव के हाथ है, ये क्या होता है, शुरुआत में एक हड्डी आती है, उसके बाद फिर पंजा आता है। देखते जैसे एक हड्डी आई, फिर उसके बाद क्या आ गया, पंजा है। हम जब हड्डियों के बारे में पढ़ेंगे जूलॉजी में, तब हम समझेंगे कि किसमें कितनी हड्डी होती है। वैसे एक हाथ में तीस हड्डी होती है, तीस तीस साठ, तो दोनों हाथ में साठ हो गई। हम पूरी डिटेल जानेंगे जंतु विज्ञान के अंदर, ठीक है, लेकिन अभी समझते हैं, समजात अंग को रिलेट करते हैं। तो देखिए, समजात अंग मानव में एक हड्डी आई, फिर उसके बाद पंजा बना आपका, ठीक है। इसी तरह शेर जो है, बाघ, उसमें भी क्या होता है, उनके जो हाथ, जो पैर हैं, हाथ है, वो जो चार पैर होते हैं, उनके में भी एक हड्डी आता है, बाद में क्या बनता है, पंजा बनता है, बाद में क्या बनता है, पंजा बनता है। मानव में भी हाथ आया, बाद में पंजा बना, और उसमें भी बाघ में भी क्या हुआ, पंजा बना। इसी तरीके से और चमगादड़ जो है, चमगादड़, चमगादड़ के जो पंख होते हैं उनमें भी क्या होता है, पहले एक एक हड्डी आती है, उसके बाद फिर क्या बनता है, पंजा होता है। लेकिन आप तीनों देखिए, ये क्या है, अंग क्या है, समजात है, मतलब समान है, है तो कैसे है, समान है। एक पर एक हड्डी आई फिर एक पंजा आया, ठीक है। लेकिन देखिए इनका कार्य क्या है, भिन्न भिन्न है। जैसे मानव का हाथ है वो अलग तरीके से, मतलब जैसे लिखने लिखने का काम करता है, सामान उठाने का काम करते हैं। वहीं अगर हम बाघ की बात करें तो उसका क्या है कि वो दौड़ने के काम आता है। वहीं हम चमगादड़ के पंखों की बात करें तो क्या करता है, उड़ने के काम आता है। लेकिन संरचना देखिए, एक हड्डी आई फिर पंजा आया। उसी तरह बाघ में भी एक हड्डी आई पंजा आया, चमगादड़ में भी हड्डी आई और फिर उसके बाद एक पंजा टाइप में बन गया। तो ये कि, किसके उदाहरण है, ये समजात अंग। तो समजात अंग में क्या हुआ कि कि अंग जो है उनके अंग का विकास, अंग का विकास एक समान, एक समान परंतु कार्य भिन्न भिन्न, परंतु कार्य भिन्न भिन्न, ठीक है। तो अंग का विकास क्या होता है, एक समान होता है, कार्य कैसे होते हैं, भिन्न भिन्न। अब समरूप अंग समझते हैं। देखिए समरूप अंग जस्ट इसका विपरीत है। इसमें क्या है, इनका जो अंग है, अंग जो है वो क्या होगा, वो एक समान होगा। जो संरचना होगी वो क्या होगी, एक समान होगी। कैसी होगी ना, एक समान नहीं होगी, मतलब भिन्न भिन्न होगी, क्योंकि इसमें तो अंग का विकास एक समान हो रहा था। समरूप में क्या होगा, इनके अंग का जो विकास है वो कैसा होगा, भिन्न भिन्न तरीके से होगा। कैसा होगा, भिन्न भिन्न तरीके से, लेकिन कार्य जो होंगे वो समान होंगे। क्या होंगे, कार्य समान होंगे। जैसे आपने कीट देखा होगा या तितली देखी होगी, तितली समझिए, तितली में कितने पंख होते हैं, चार पंख होते हैं। देखिए तितली इस तरीके की होती है, ठीक है, ये तितली हो गई, ठीक है। इसमें देखिए क्या है, चार पंख है, ठीक है, चार पंख है। तो इसके आगे वाले जो पंख है वो क्या करते हैं, वो मतलब दिशा दिखाने का काम करते हैं। पीछे मतलब आगे वाले पंख उड़ने का काम करते हैं, पीछे वाले हैं कि किस साइड में उड़ना है वो वो बता, वो मतलब उससे वो एडजस्ट करती है, अगर दाएं मुड़ना है कि बाएं मुड़ना है, सेम जैसे कि हवाई जहाज़ में होता है, ठीक है, उसी तरीके से। तो ये क्या है, ये उड़ने का काम करेंगे और ये दिशा काम करेंगे। देखिए चार पंख है लेकिन काम क्या कर रहे हैं, उड़ने का। इसी तरह जस्ट पक्षी में देखिए, उसमें सिर्फ दो पंख होते हैं। कितने पंख होते हैं, दो पंख होते हैं। तो देखिए इसके अंग का विकास कैसा हुआ, भिन्न भिन्न हुआ कि नहीं हुआ। इसमें चार पंख, उसमें के पक्षी में कितने, दो पंख, पक्षी में कितने, दो पंख। लेकिन काम क्या है दोनों का, उड़ने का काम। मतलब कार्य क्या होते हैं, समान होते हैं, लेकिन अंग का विकास कैसा होता है, भिन्न भिन्न होता है। तो इसमें हो जाएगा आपका अंग का विकास भिन्न भिन्न तथा कार्य समान। कार्य क्या हो गया? समान। मतलब समरूप में क्या हो गया? अंग का विकास भिन्न भिन्न होगा और कार्य कैसा होगा? समान कार्य होगा। अब देखते हैं अवशेषी अंग। अवशेषी अंग का क्या होता है? अवशेषी अंग वह वो अंग होते हैं जिसका कोई काम ही नहीं है, वो मतलब बेमतलब में है। जैसे आप कान का ये देखिए, ये इसको कहते हैं पिन्ना, ठीक है, कर्णपर्क, कर्णपल्ली, तो इसका कोई काम नहीं है। अब आप बोलिएगा इसमें चश्मा चश्मा पहनने काम आता है, नहीं। अगर सोचिए ये कान नहीं होते तो हमारे चश्मे दूसरे तरीके से बने होते, हेयरबैंड टाइप का बना होता, उस तरीके से लगाते, तो वो तो कान था तो उस सपोर्ट के लिए उस तरीके से बना दिया गया। अगर ये कान नहीं भी होंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। तो अवशेषी अंग ऐसे अंग होते हैं जिसका कोई काम नहीं होता, जैसे बाल का, बाल का अभी फ़िलहाल में कोई काम नहीं है, लेकिन जब हम बहुत पहले आदिवासी के टाइम पे जाएंगे, आदि मानव के टाइम पर, तो उस टाइम पे क्या होता है, ये बाल बाल जो है हमें ठंडियों से बचने के काम करते थे, लेकिन अभी बाल का कोई खास काम नहीं है, ठीक है, क्योंकि ठंडियों से बचने के लिए पहले वो उन्होंने पत्ते लपेटे, पत्ते के बाद धीरे धीरे कपड़े कपड़े पहने, तो बाल धीरे धीरे कम होते चले गए। तो इससे क्या हुआ कि अब बालों का भी विशेष कार्य नहीं रहा। और आपके देखिए शरीर में है एक अपेंडिक्स होता है। अब देखिए अपेंडिक्स हर एक इंसान के शरीर में होता है। और अपेंडिक्स होता क्यों है? अपेंडिक्स पहले क्या होता था, बड़ा बड़ा होता था, अब तो थोड़ा छोटा हो गया है। पहले जब आदि मानव के समय में ही अपेंडिक्स जब होता था तो वो किस वजह से होता था, घास फूस को पचाने का काम करता था अपेंडिक्स, क्योंकि वो घास पहले क्या करते थे, देखिए हमने धीरे धीरे विकास किया है, हमने गेहूँ उगाया, अना मतलब चावल उगाया, तो हमने उसे मतलब खेतों से निकाला, बनाया, खाया। अब हम एक सभ्य मानव, देखिए साइंस में सिर्फ दो चीज़ होती हैं, या तो पेड़ पौधे या फिर जंतु जानवर। तो हम हम जो भी हैं वो हम जानवर में आते हैं। किस में आते हैं? जानवर में। लेकिन हम जानवर में कैसे हैं? सभ्य जानवर हैं। कैसे जानवर हैं? सभ्य जानवर। आप खुद सोचिए, देखिए अगर आपको कोई कहे कि आप शेर हैं तो आप कितने खुश हैं, लेकिन आपको कहे कि आप जानवर हैं तो आप तुरंत नाराज़ हो जाते हैं। जबकि शेर क्या है, जानवर ही तो है, आपको बोला वही जा रहा है, लेकिन पद की वैल्यू होती है। किसकी वैल्यू है? पद की वैल्यू। इसीलिए पद होना दुनिया में बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास पद है तो लोग सम्मान करेंगे, और चाहे आप कितने भी बड़े क्यों ना हो, अगर कोई पद नहीं है तो लोग आपका सम्मान नहीं करेंगे, ठीक है। तो <clears throat> क्या है, जो अपेंडिक्स था वो क्या कर रहा था, वो पहले घास फूस जो खाते थे, अब मतलब आदि मानव जो थे वो घास फूस खाते थे, वो उनको पचाने का काम करता था। लेकिन आदि मानव ने धीरे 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 तरक्की की, अब अपेंडिक्स का कोई काम नहीं है। क्या अब उस अपेंडिक्स का कोई काम नहीं है। लेकिन कभी कभी क्या होता है, देखिए आप होगा क्या, अपेंडिक्स दर्द क्यों करता है, अपेंडिक्स का ऑपरेशन कराना क्यों पड़ता है, उसका काम तो कुछ नहीं है। लेकिन कभी कभी क्या होता है, हम संतरा खा रहे हैं या एप्पल खा रहे हैं तो उसका बीज कभी कभार हम खा लेते हैं, तो वही बीज या कोई छोटा मोटा कंकड़ चला गया, अगर वो जाके अपेंडिक्स में फंस गया, गलती हो खाया हमने, अब या तो पेट में चला गया तब तो ठीक है, वो सुबह बाहर निकल जाएगा अगर पत्थर वत्थर होगा, या तो फिर पेट में जाके बीज बीज मतलब जो इसके अंदर एसिड होता है, वो एसिड एच सी एल होता है, हाइड्रो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जो पेट पेट के जो मतलब जो भी चाहता है ना वो पचाने काम करता है एच सी एल, ठीक है। तो अगर लेकिन वो बीज अपेंडिक्स में जाके फंस गया तो अब आपको दर्द देना स्टार्ट हो जाएगा। तो डॉक्टर क्या करते हैं, वो अपेंडिक्स होता है वो मतलब करीबन इतना ही बड़ा होता है, उसको काट के अलग कर देते हैं, इससे आपके शरीर पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। आजकल अपेंडिक्स ज़्यादा हो भी रहा है, क्यों? क्योंकि <clears throat> आजकल हम लोग खा उल्टा सीधा चीज़ रहे हैं, जिसके कारण वो कहीं ना कहीं अपेंडिक्स में जाके फंस जाता है और अपेंडिक्स का इलाज कराना पड़ता है। तो अपेंडिक्स हमारे शरीर में किसी काम का नहीं है। तो वो कैसे है, अवशेषी, सॉरी अंग को मैंने अंक लिख दिया, अवशेषी अंग है। तो वो कैसा अंग है, अवशेषी अंग है। कैसा है, अव-, अवशेषी अंग, मतलब जिसका कोई काम ना हो। ऐसा अंग जिसका कोई काम नहीं हो। और आपको बताते हैं शरीर में लगभग लगभग सौ अंग ऐसे हैं जिसका कोई काम नहीं है, लेकिन हम मेनली किसको जानते हैं, एक दो को जानते हैं, ठीक है। तो ये हो गए जैव, अ, मतलब उसके अंगों के, जैसे क्या, समजात अंग, समरूप और अंग और अवशेषी अंग। अब हम समझते हैं कि लेमार्क ने क्या सिद्धांत दिया, बेंजामिन ने क्या कहा, डार्विन ने क्या कहा और डी ब्रिज ने क्या कहा। चलिए समझते हैं। अब देखिए लेमार्क ने क्या कहा। लेमार्क ने उपार्जित अंगों के बारे में बताया, उपार्जित अंगों का सिद्धांत बताया। अब उपार्जित अंगों का सिद्धांत होता क्या है, तो इन्होंने कहा कि जो जानवर ज़्यादा से ज़्यादा अपने जिस अंग का प्रयोग करते हैं, या जिस अंग का ज़्यादा प्रयोग करते हैं या तो वो बढ़ जाता है वो अंग, या जिस अंग का कम प्रयोग करते हैं वो अंग कम हो जाता है, वो घट जाता है। इन्होंने उदाहरण के रूप में बोला, क्या बोला कि जो जिराफ है, जिराफ है उसने क्या किया कि अपनी मतलब पत्तों को खाने के लिए पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी अपनी गर्दन को उठाते चला गया, उठाते चला गया, जिस कारण आज क्या है, जिराफ की गर्दन उठी हुई है, मतलब ऊपर है। और सांप ने क्या किया, अपने पैरों को मतलब <clears throat> क्या किया सांप ने कि बिल में जा अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए, मतलब बिल में घुसने के लिए, जैसे पैरों से रेंगने के कारण वो क्या कर पाते थे कि बिल में घुस नहीं पाते थे, तो उन्होंने पैरों को सुकड़ सुकड़ना स्टार्ट किया, मतलब अपने आप को इस तरीके से सुकोड़ लिया ताकि वो बिल में जा सके और अपने आप को बचा सके। तो धीरे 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 क्या हुआ कि उन, उन्होंने उस अंग का प्रयोग करना कम कर दिया, और अंग का प्रयोग करना कम कर दिया तो पीढ़ी दर पीढ़ी सांप के पैर मतलब कम होते चले गए, और अब क्या है, सांप रेंगते हैं, पैर नहीं होते। ये सिद्धांत किसका था, लेमार्क का सिद्धांत था। उन्हें उपार्जित अंग, उपार्जित का सिद्धांत दिया कि जो जो अंग जितना अधिक प्रयोग होगा वो उतना बढ़ेगा, जो अंग कम प्रयोग होगा वो कम बढ़ेगा, मतलब वो सीधे सीधे समाप्त हो जाएगा। तो इसमें जिराफ के अंग के बारे में बता दिया, जो ऊंची गर्दन है उसकी, और <clears throat> पैर, सांप के पैर के बारे में बताया, ठीक है। इसके बाद लेमार्क के बाद कौन आया, डार्विन आया। लेमार्क के बाद कौन आया, डार्विन। डार्विन ने बेंजामिन, बेंजामिन ने बेंजामिन ने क्या किया कि लेमार्क के सिद्धांत को छांट दिया। बोला लेमार्क इधर आ, एक बात बता, आपका कहना है कि जो अंग ज़्यादा प्रयोग होगा वो बढ़ेगा, जैसे कि आपने जिराफ का कहा, और <clears throat> जो अंग कम प्रयोग होगा वो घटेगा, समाप्त हो जाएगा, जैसे सांप के पैर के बारे में कहा, ठीक है। तो लेमार्क ने क्या किया, बेंजामिन ने क्या किया, उसने एक चूहा पकड़ा, ठीक है, चूहा पकड़ा और <clears throat> चूहा चूहा पकड़ा और एक चूहिया भी पकड़ी, ताकि मतलब उनसे संतान उत्पन्न हो सके। अब चूहा बेचारा तो अकेले संतान उत्पन्न कर नहीं सकता है, तो चूहा चूहिया को पकड़ा, ठीक है, और जिस चूहे को पकड़ा ना उसकी पूंछ काट दी, ठीक है। उसके बाद उसकी एक संतान उत्पन्न हुई, उसमें पूंछ थी, उसकी भी पूंछ काट दी। लेमार्क ने ये नहीं कहा था कि एक आध पीढ़ी में हो जाता है, मतलब दो चार पीढ़ी, पांच पीढ़ी, छः पीढ़ी के बाद ऐसा होता है। ऐसा नहीं है कि एक पीढ़ी ने लंबी गर्दन की तो अगली पीढ़ी भी लंबी गर्दन वाली, मतलब पाँच छः पीढ़ी के बाद उसका ऐसा कहना था, लेमार्क का कहना था। बेंजामिन ने क्या किया, एक चूहा चूहिया पकड़ी, उससे जो संतान, उसका पूंछ काट दिया, उससे जो संतान उत्पन्न हुई उसकी भी पूंछ निकली, उसकी भी पूंछ काट दी। फिर क्या किया, उससे जो संतान उत्पन्न हुई उसकी भी पूंछ पकड़ी, उससे उसकी भी पूंछ काट दी। अब हुआ क्या कि उसने, देखिए चूहे का जीवन काल दो से तीन महीने बहुत हो गया, ठीक है। तो क्योंकि अब हम किसी और का जीवन काल, अगर बेंजामिन किसी और के जीवन काल के बारे में देखता तो उसको तो अब खुद तो जी एक आदमी का जीवन काल <clears throat> देखिए, किसी भी पीढ़ी के अगर मानव में सब कम से कम पीढ़ी का होता है तो पचास साल, पचास साल के बाद एक पीढ़ी गिना जाता है, ठीक है।
तो अब इस तरह का क्या लाता, तो उसने इस पीढ़ी को देखने के लिए चूहे का प्रयोग किया बेंजामिन ने। तो उसने 21 पीढ़ी तक चूहे की पूंछ काटी और 22वीं पीढ़ी में चूहे की फिर से पूंछ आ गई। तो लेमार्क को झाड़ दिया उसने कि जब मैंने 21 पीढ़ी तक किया तो फिर भी उसकी पूंछ आ गई, तो आपका ये सिद्धांत गलत होता है। तो उसने बोला हाँ ये बात तो है कि ऐसा नहीं हो रहा है। तो फिर अब तो लेमार्क ने तो उपार्जित का सिद्धांत दे दिया था और इसने जो बेंजामिन है उसने उसका मतलब काट दिया कि आपका ये सिद्धांत ठीक नहीं है। फिर डार्विन साहब आए। अब डार्विन जी का कहना है कि ये किसकी वजह से होता है, अ, अ, मतलब ये परिवर्तन जो है ये नेचुरल, नेचुरल मतलब प्राकृतिक, अ, जो मतलब ये जो है ये जो प्राकृतिक चयन है, मतलब जिस परिवेश में परि, अ, प्रा-, जिस तरह के पर्यावरण में हम रहते हैं उस हिसाब से जो जीव हैं अपने आप को ढाल लेते हैं। नहीं समझ में आया, ठीक है। इसको नेचुरल सिलेक्शन कहते हैं, प्राकृतिक चयन, मतलब प्रकृति के अनुसार हम अपने आप को ढाल लेते हैं। जैसे कि आप खुद सोचिए, जो जम्मू कश्मीर में रहते हैं या हिमाचल प्रदेश में रहते हैं, वहाँ पे आपने अधिकतर लोगों को देखा होगा वो गोरे होते हैं, ठीक है। और वहाँ ठंड है चूँकि, क्योंकि वहाँ ठंड है और धूप का उतना प्रभाव नहीं है, जिसके कारण क्या है वो गोरे हैं। और उसी साइड आप बिल्कुल आ जाइए साउथ में, तो साउथ के लोग आपको अधिकतर काले मिलेंगे, ठीक है। तो हिमाचल या जम्मू के रहने वाले लोग, उन्हें ठंड झेलने की आदत है, उन्हें वहाँ की ठंड जो झेल रहे हैं उन्हें गर्म, यहाँ साउथ की तो ठंड कुछ ठंड लगेगी नहीं, वैसे भी साउथ में ठंड नहीं होती, नहीं मतलब बारह मासों बारह मासी क्या होता है कि एक मतलब नॉर्मल मौसम रहता है, गर्मी सर्दी हल्की हल्की, कोई ज़्यादा ना ज़्यादा गर्मी होती है ना ज़्यादा सर्दी होती है। जि, जिस टाइम पे हमारे नॉर्थ इंडिया में आ, जैसे दिल्ली हो गया <clears throat> या हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया, इसमें जब गर्मी ठंड पड़ रही होती है तो वहाँ पे लग वहाँ पे सिर्फ एक कंबल में काम चल जाता है। कहाँ पे? साउथ के अंदर। तो ठीक है, तो वो उस परिवेश में ढले हुए हैं, तो उन्हें हिमाचल वालों को ठंड का ज़्यादा एहसास नहीं होता अगर वो इधर आए, और इधर से गर्मी वालों को वहाँ पे जो हिमाचल में जो गर्मी पड़ेगी वो हिमाचल में क्या गर्मी पड़ेगी, वहाँ तो ठंडी होनी है, तो वो ठंड को झेल नहीं पाएंगे। तो इन्होंने क्या किया, अपने आप को प्राकृतिक रूप से ढाल लिया। पहाड़ी लोग मेहनती ज़्यादा होते हैं और जो समतल मैदान पर रहने वाले लोग हैं वो पहाड़ियों का सामना नहीं कर सकते ना, जिस प्रकार से वो चढ़ते हैं उतरते हैं, जो मेहनत कर सकते हैं वो समतल मैदान में रहने वाले लोग नहीं कर पाएंगे। तो उन्होंने क्या किया, प्राकृतिक के हिसाब से अपने आप को ढाल लिया। तो <clears throat> तो डार्विन ने कहा कि ये ऐसा इसलिए होता है कि ये लोग अपने आप को प्रकृति अनुसार ढाल लेते हैं। जैसे जिराफ के बारे में बोला, उसने अपनी गर, उनकी गर्दन ऊंची होने का क्या था कि मतलब वो पेड़ पौधों को खाना चाहते थे तो उसने उसने अपने अनुसार ढाल लिया। और ये सारी चीज़ें दर पीढ़ी दर होती है, ऐसा नहीं कि एक पीढ़ी के बाद तुरंत चाहा कि बस गर्दन लंबी हो गई, नहीं, ठीक है। तो ये किया हुआ प्राकृ-, प्रकृति के अनुसार अपने आप को ढाल लिया। ये किसने दिया? डार्विन ने दिया। तो डार्विन ने पता है, मतलब एक जहाज़ था, उससे पूरी दुनिया का भ्रमण किया था, जिससे उसने जो चिड़ियों के भाषा का अध्ययन किया था, जैसे डार्विन फिंच का है। तो क्या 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 था, चिड़ियों के भाषा का सिद्धांत दिया था, जिसे क्या क्या कहा जाता है, डार्विन फिंच कहते हैं। अब आते हैं ह्यूगो डी ब्रिज का सिद्धांत। इसने सबसे ज़बरदस्त सिद्धांत दिया था जो सटीक भी लगता है। अब सिद्धांत क्या था? सिद्धांत ये था कि इन्होंने कहा, देखिए जैसे मानव में 46 क्रोमोसोम होते हैं, कितने होते हैं? 46 क्रोमोसोम या 23 जोड़े, 23 जोड़े इसका मतलब 46 क्रोमोसोम। और देखिए सभी क्रोमोसोम का जो है काम अलग-अलग होता है। कोई क्रोमोसोम हाथ बनाएगा, कोई आंख बनाएगा, कोई नाक बनाएगा, कोई कान बनाएगा, कोई मुंह बनाएगा, ठीक है, इस तरह का होगा। अब देखिए मेरे जैसे मेरे 46 क्रोमोसोम है, ठीक है, और मान लेते हैं मेरी संतान में जो मेरी होने वाली छुटका या छुटकी हो, उसमें कोई भी एक क्रोमोसोम कम हो गया, 45 क्रोमोसोम हो गए, तो जाहिर सी बात है उसका कोई, मान लीजिए हाथ का क्रोमोसोम कम हो गया उसका, तो उसका एक हाथ होगा ही नहीं, उसका हाथ नहीं बनेगा या आधा बनेगा या मतलब जैसे लूला टाइप में होता है उस तरह से बनेगा। किस वजह से? क्रोमोसोम कम होने की वजह से। तो ये एक सिद्धांत हो सकता है, क्योंकि भाई क्रोमोसोम मेरा जो मेरे 46 क्रोमोसोम है और उसमें सिर्फ क्या हुए 45 ही गए, तो उसके 45 हुए, 45 गए, तो 45 के कारण क्या हुआ, उसका कोई ना कोई जिस एक क्रोमोसोम से जो अंग बनना था वो क्रोमोसोम नहीं गया, तो वो कैसा हो जाएगा, अपाहिज पैदा हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इसके विपरीत क्या हो सकता है कि मेरे 46 क्रोमोसोम है और किसी न किसी वजह से बच्चे में 50 क्रोमोसोम हो गए, 50 52, तो उससे क्या होगा, उसके कुछ अतिरिक्त अंग निकल जाएंगे। किसी किसी में आपने देखा होगा किसी किसी की अंगूठे में एक एक्स्ट्रा उंगली निकल जाती है, वो किस कारण से होता है? एक्स्ट्रा क्रोमोसोम के कारण होता है, क्योंकि क्रोमोसोम का काम है अंगों का विकास करना, ठीक है। अब जिसमें 50 हो गए, मान लेते हैं उसके पंख निकल आए, पंख निकल आए, तो <clears throat> पंख निकल जाने के कारण वो क्या करेगा, पंख निकल आए तो अब उसके पास एक जो मान लीजिए एक पंख निकला है, मुंह से ड्रैगन की तरह आग देने लगा, तो वो तो भाई शक्तिशाली है, तो वो क्या करेगा, अपने से कमज़ोर आदमी को मारना स्टार्ट कर देगा, बिल्कुल उसे, क्योंकि मज़ा आएगा और अपने आप को पालने के लिए वो अपने से नीचे लोगों को मारना स्टार्ट कर जाए कर देगा। तो अगर मेरी संतान पैदा हुई, वो औरों को मारेगी, उससे जो संतान पैदा होगी ठीक है, वो भी उसी तरह की। तो धीरे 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 क्या करके क्या होगा कि सिर्फ मेरी ही संतानें रह जाएंगी आगे 20 साल, 30 साल, 40, 50, 100 साल, 200 साल, 30,000 साल बाद सिर्फ मेरी संतान होंगी। तो हुआ क्या, जिस टाइम पे मैं पैदा हुआ था और उस टाइम पे जो प्रजाति थी अब वो समाप्त हो चुकी है। अब कैसी प्रजाति हो रही है, जिनके पंख है, जो मुंह से आग फेंक रहे हैं ड्रैगन टाइप में, ठीक है। तो किस वजह से हुआ, क्रोमोसोम के कारण। किस वजह से, क्रोमोसोम या तो बढ़ गया या घट गया। तो ये डी ब्रिज ने सिद्धांत दिया था। किसने दिया था, ह्योंगो डी ब्रिज ने ये सिद्धांत दिया था कि ये जो है ये किसके कारण होता है, क्रोमोसोम के कारण होता है। इस सिद्धांत को क्या कहते हैं, उत्परिवर्तन का सिद्धांत। मतलब कोई ना कोई अचानक से बड़ा परिवर्तन हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, बहुत बड़ा परिवर्तन हो जाएगा। तो <clears throat> इसी ये किसने दिया, ह्यूगो डी ब्रिज ने ये सिद्धांत को दिया। तो आपको समझ में आ गया होगा चारों सिद्धांत के बारे में। तो पहला किसने क्या था, लेमार्क का सिद्धांत, लेमार्क, लेमार्क का सिद्धांत। इन्होंने, इन्होंने क्या, किसका सिद्धांत दिया था, उपार्जित, उपार्जित, उपार्जित अंगों का सिद्धांत। इन्होंने कैसा, किसका सिद्धांत दिया, उपार्जित अंगों का सिद्धांत। और बेंजामिन ने, बेंजामिन ने लेमार्क के सिद्धांत को क्या किया, काट दिया, काट दिया। उसके बाद डार्विन, डार्विन ने किसका सिद्धांत दिया, प्राकृतिक चयन का, प्राकृतिक चयन का, नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत दिया। मतलब प्राकृतिक रूप से अपने आप को ढाल लेते हैं जो भी जीव होते हैं। और <clears throat> डी ब्रिज ने किसका सिद्धांत दिया, ह्योंगो डी ब्रिज होता है, जैसे ह्योंगो डी, ह्योंगो डी ब्रिज, इन्होंने किसका सिद्धांत दिया, इन्होंने उत्परिवर्तन का सिद्धांत दिया। उत्परिवर्तन मतलब कि अचानक से ही कोई नया परिवर्तन हो जाएगा, और नया परिवर्तन के क्या, क्या होगा, जो नया परिवर्तन में क्या होगा, वो जो पहले के जीव हैं उनको समाप्त कर देंगे और वो अपना एक नया विकास कर लेंगे, ठीक है। तो आपने ये समझ लिया होगा, ये जैव विकास अब खत्म हो गया है। अब हम एक जेनेटिक्स के बारे में पढ़ेंगे, वो आगे है कि मेंडल का क्या है, किस तरह से उन्होंने पौधों पर अन-, मतलब निर्माण किया, पौधों मतलब मटर के पौधों पे कैसे अनुवांशिकता का पता लगाया, इन सब चीज़ों के बारे में हम अगले सेशन में पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए।
और जो इस वीडियो, जो इस video में नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि पहले आप अपनी पूरी वीडियो देखिए। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन का बटन जरूर दबाइएगा ताकि जब भी मेरी कोई वीडियो आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day. जय हिंद, जय भारत।